ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उन लोगों के लिए। करना है मुझे कितना पैसा कमाना है, जैसे मुझे बहुत बड़ा बिजनेस करना है, क्या आप ऐसी बस में बैठना पसंद करेंगे जिस बस के बाहर नेम प्लेट ना लगी हो? कि शेड्यूल को बाद में स्टडी करेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वो कहते हैं ना कि समय रहते तय कर लो कि समय का आपको क्या करना है, वरना एक दिन समय तय करेगा कि आपका क्या करना है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Mettas Overseas Limited. Time management and productivity की सीरीज में मैं आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम ऐसे time management कैसे करें कि हम अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकें, आज इसी विषय पर हम लोग बात करने वाले हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण बात है कि सबसे पहला काम जो आपको करना है ना, वो करना है स्कैन योर टाइम। हम लोगों को ये पता ही नहीं होता कि हमारे 24 घंटे का समय कैसे हमारे हाथ से फिसला जा रहा है। ठीक उस तरह से जैसे मुट्ठी में रेत है ना, आप कितना भी कस के पकड़ लो वो निरंतर निकलती रहेगी। ठीक उस तरह से आपको स्कैन करना है सबसे पहले अपने समय को। और स्कैन करने का मेथड क्या है, 3-4 दिन सबसे पहले अपना time लॉग बनाएं और time लॉग में सारी चीज़ों को मेंशन करें कि कितना कितना समय कब कब और कैसे कैसे आपका खर्च हो रहा है। मतलब आपका पर्सनल टाइम कितना है, जिसमें आपका सोना, उठना, बैठना, तैयार होना, खाना पीना, आपके पर्सनल जो भी काम है वो सारे। उसके बाद कितना समय है जो आप अपनी फैमिली के लिए निकालते हैं, 1 घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे, कितना समय इन्वॉल्व करते हैं अपनी फैमिली के साथ। उसके बाद Friends एंड सोशल टाइम कितना है आपका। बहुत सारे लोगों का फ्रेंड सर्कल बहुत बड़ा होता है, तो आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि आपके पर्सनल टाइम के अलावा कितना समय फ्रेंड सर्कल में जा रहा है या कितना समय सोशल सर्कल में जा रहा है। उसके बाद आपका Working Time कितना है। आप कहते हैं ना कि हम सुबह 10 बजे ऑफिस गए, शाम को 7 बजे तक आए, ये वर्किंग आवर्स नहीं होते। वर्किंग आवर्स वो होते हैं कि सुबह 10 बजे से 7 बजे के बीच में आपने कितने घंटे काम किया है। आपको वर्किंग आवर्स आपके डिफाइन करने हैं। आप देखिए ना, मॉल्स के बाहर एक वो व्यक्ति खड़ा होता है जो जितने भी लोग अंदर जाते हैं वो एक टिकर लेके खड़ा होता है, मतलब एकदम क्लिक करता रहता है, काउंटर उसके हाथ में होता है। तो मतलब उसको काउंटिंग के हिसाब से पता होता है कि कितने व्यक्ति अंदर एंटर हुए हैं, ना कि सुबह 10 बजे से 7 बजे तक कि वो लोग आ रहे हैं और जा रहे हैं। उसका पूरी डिटेल होती है। ठीक उस तरह से आपके Working Time कितने हैं, कितने आवर्स आप काम कर रहे हैं, उसको ठीक से डिफाइन करें। उसके बाद आप अगर एक्सरसाइज कर रहे हैं, वर्कआउट कर रहे हैं, कितना समय आप उसको देते हैं, अपने एंटरटेनमेंट पर आप कितना समय खर्च कर रहे हैं। जब आप 4-5 दिन का ये शेड्यूल बनाएंगे ना और इस शेड्यूल को बाद में स्टडी करेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि आपका जो टाइम है वो कैसे स्कैन हो पाएगा और कहाँ कहाँ पर आपका टाइम एक्स्ट्रा खर्च हो रहा है। क्योंकि जब तक आप कैलकुलेट ही नहीं करेंगे तो आपको पता लगने वाला भी नहीं है कि कहाँ कहाँ से आप समय बचा सकते हैं। जैसे कितना समय आप जो पर्सनली अपने लिए यूटिलाइज कर रहे हैं, कितना वो समय घटाकर अपनी प्रोडक्टिविटी में बढ़ा सकते हैं। या अगर आपका फ्रेंड सर्कल नेटवर्क बहुत बड़ा है तो कितना समय यहाँ से घटाकर अपने Working Time को बढ़ा सकते हैं। या आपका सोशल टाइम बहुत बड़ा है तो उसको घटाकर कैसे अपना Family Time बढ़ा सकते हैं या अपना पर्सनल टाइम बढ़ा सकते हैं। जब आपके पास डिटेल ही नहीं होगी तो आप कैलकुलेट कैसे करेंगे। तो सबसे पहला काम क्या करना है, स्कैन योर टाइम। दूसरा जो इंपॉर्टेंट रोल है वो है डिफाइन योर गोल. फ्रेंड्स, हम में से ना बहुत सारे लोग लक्ष्य केंद्रित नहीं होते, उनका लाइफ का कोई गोल ही नहीं है, उनका कोई टारगेट ही नहीं है। मैं आपसे बात पूछता हूं कि क्या आप ऐसी बस में बैठना पसंद करेंगे जिस बस के बाहर नेम प्लेट ना लगी हो कि ये बस कहाँ जाने वाली है, या नंबर ना लिखा हो कि ये बस कहाँ जाने वाली है? नहीं ना। आप कुछ किलोमीटर जाने वाली बस के बस की जब बात करते हैं तो आप ये डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं कि मैं उस बस में बैठूँ या ना बैठूँ। तो आप ऐसे कैसे लाइफ जी सकते हैं जहाँ पर आपका कोई लक्ष्य ही निर्धारित नहीं है? तो सबसे पहला काम आपको करना है, आपको अपनी लाइफ के लक्ष्य निर्धारित करने हैं और ये लक्ष्य अलग अलग हो सकते हैं। जैसे आपका फाइनेंशियल गोल, आप फाइनेंशियल फ्रीडम अचीव करना चाहते हैं या फाइनेंशियली कितने साउंड बनना चाहते हैं इन टर्म्स ऑफ अमाउंट, वो अपना फाइनेंशियल गोल डिफाइन करें। आपका रिलेशनशिप गोल कैसा है, आपका फैमिली फ्रेंड सर्कल में कैसा रिलेशनशिप है सबसे, उसको आप कितना इंप्रूव करना चाहते हैं, है ना, उसका आप एक बार डिफाइन करें। उसके बाद बिजनेस या प्रोफेशनल गोल आपके क्या क्या हैं जिनको आप अचीव करना चाहते हैं, कि बिजनेस में किस लेवल तक पहुंचना चाहते हैं, अगर प्रोफेशनल हैं तो किस लेवल तक अपने आप को ग्रो करना चाहते हैं, ग्रूम करना चाहते हैं। आपके पर्सनल गोल क्या है, हर व्यक्ति के कुछ पर्सनल गोल्स भी होते हैं। जैसे पर्सनली मुझे अपने आप को फिट एंड फाइन करना है या अपनी पर्सनैलिटी को इंप्रूव करना है, अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को इंप्रूव करना है, तो आपके पर्सनल गोल क्या हैं। और सामाजिक गोल क्या हैं, आपके सोशल गोल क्या हैं। सोशल गोल भी डिफाइन करें कि समाज में आप अपनी प्रतिष्ठा को कैसे बढ़ाएंगे, कितना समय वहाँ पर लगाएंगे और क्या क्या काम करेंगे जिससे आपकी प्रतिष्ठा आगे बढ़े। तो आपको डिफाइन करना है आपके सभी गोल्स को। उसके बाद replace your time with normal to specified target. अभी प्रॉब्लम क्या है, हमारा जो time है ना उसको हम कभी भी स्पेसिफाइड नहीं करते हैं। अपने लक्ष्य जो बनाते हैं ना वो कभी भी हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। जैसे मुझे बहुत बड़ा बिजनेस करना है, मुझे बहुत अधिक पैसा कमाना है, मुझे बहुत बढ़िया फिटनेस करनी है। अब बहुत बढ़िया फिटनेस की कोई डेफिनेशन नहीं है, बहुत अधिक पैसा कमाने की डेफिनेशन नहीं है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ की कोई डेफिनेशन नहीं है। डेफिनेशन क्या है? Define that in terms of number. अगर आप इनको नंबर्स में डिफाइन कर सके, जैसे मुझे कितने दिन में अपनी फिटनेस का गोल अचीव करना है, मुझे कितने मंथ में अपने फाइनेंशियल गोल को अचीव करना है, मुझे कितने ईयर्स में अपने बिजनेस को किस लेवल तक ले जाना है, मुझे कितनी वैल्यू का बिजनेस क्रिएट करना है, मुझे कितना अमाउंट, कितना फंड रेज करना है, मुझे कितना पैसा कमाना है, मतलब in terms of date, time, duration and amount. जब आप चीज़ों को डिफाइन करते हैं तो आप हर चीज़ को अपने स्पेसिफाइड गोल से रिप्लेस कर सकते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है उन लोगों के लिए जिनके जो गोल है ना वो एक तरह से गोल है खाली। गोल का मतलब उनको ये पता ही नहीं है कि कहाँ जाना है, कैसे जाना है, कितने समय में जाना है। आपका लक्ष्य यदि डिफाइंड नहीं होगा तो आप कभी भी वहाँ पहुँच भी नहीं पाएंगे, इसलिए उसको डिफाइन करें। इसके अलावा use the power of Pareto principle. अब पैरेटो प्रिंसिपल क्या है ये समझना बहुत जरूरी है। पैरेटो प्रिंसिपल एक ऐसा प्रिंसिपल है जो हमें एक बात बताता है और वो कहता है कि 20% रिजल्ट जो हमारे आते हैं वो 80% एफर्ट से आते हैं।
कई बार क्या होता है, बहुत थोड़ा सा रिजल्ट मिलता है जिसमें हम बहुत ज़्यादा एफर्ट कर रहे होते हैं, जबकि 80% रिजल्ट्स जो आते हैं वो 20% एफर्ट से आते हैं। अब आपको लगेगा ये क्या बात है, जहां पर आप एफर्ट कम कर रहे हैं कई बार वहां से रिजल्ट ज़्यादा आते हैं। इसका मतलब ज़रूरत है आपको वहां पर अपने एफर्ट्स को और बढ़ाने की, ताकि रिजल्ट और बेहतर हो सके। और कई बार अपने टाइम का यूटिलाइजेशन में 80% समय ऐसी जगह लगा रहे हैं जहां आपको सिर्फ 20% रिजल्ट आ रहा है, तो आपको क्या करना है, वहां से अपना समय घटाना है, क्योंकि समय आपके पास निश्चित है, आप उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते। 24 घंटे फिक्स हैं हर व्यक्ति के लिए, चाहे वो एक रिक्शा चलाने वाला व्यक्ति हो और चाहे वो मुकेश अंबानी, धीरूभाई अंबानी हो, या कोई भी व्यक्ति जो आज दुनिया में सफल है, सभी के पास निश्चित समय है। आपको करना क्या है, आपको 80-20 पैरेटो प्रिंसिपल को फॉलो करना है। और वो प्रिंसिपल क्या कहता है, सबसे पहले अपने पूरे के पूरे दिनचर्या के काम की एक लिस्ट बनाएं कि कौन-कौन से काम ऐसे हैं जो कंपलसरी हैं और इंपॉर्टेंट हैं, मतलब जिन्हें आपको करना ही करना है और आपके जीवन में उनका बहुत बड़ा महत्व है, है ना। उसके बाद नॉट कंपलसरी, मतलब ऐसा नहीं है कि आप करना ही करना है आपको, लेकिन इंपॉर्टेंट है। जैसे बहुत सारे लोगों के लिए फिटनेस कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर रियलिटी में देखा जाए तो वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है आपकी लाइफ में आपको आगे बढ़ाने के लिए। अगर आप फिजिकली फिट होंगे, मेंटली फिट होंगे, तभी तो आप आगे बढ़ पाएंगे। इसके अलावा not compulsory and not important, कौन से ऐसे काम है जो कंपलसरी भी नहीं है और इंपॉर्टेंट भी नहीं है आपके लिए, है ना। तो आप ये तीन तरह के टाइम को जब डिवाइड करेंगे तो आपको पता लगेगा कि कौन-कौन सी जगह पर आपको अपने एफर्ट 80% लगाने हैं, कौन-कौन सी जगह पर आपको अपने एफर्ट 20% लगाने हैं, और जहां पर आपके एफर्ट गलत लग रहे हैं उसको कैसे इंप्रूव करना है। फ्रेंड्स, अगर आप time management समझना चाहते हैं ना, तो आपको इसको प्रैक्टिकल लाइफ में इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। ये कोई सुनकर समझकर केवल सोचने पर नहीं हो जाने वाला है, आपको इसमें काम करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है वो क्या है, ऑलवेज चेक फाइनल रिजल्ट्स। हम क्या करते हैं, जैसे कहते हैं ना कि हमने पूरे साल एग्जामिनेशन की तैयारी की है, बुक्स पढ़ी हैं, लिटरेचर पढ़ा है, कोर्स किया है पूरा, लेकिन जब तक मतलब हमारा एग्जामिनेशन नहीं होता तब तक हमारे हाथ में रिजल्ट भी नहीं आता कि हमारा रिजल्ट कितने परसेंट है। ठीक उस तरह से आप कोई भी प्रिंसिपल डिज़ाइन कर रहे हैं, कोई भी अपना ट्रैक डिज़ाइन कर रहे हैं, फॉर्मेट डिज़ाइन कर रहे हैं, अपना दिनचर्या डिज़ाइन कर रहे हैं, तो आप देखिए कि एक हफ्ते में आपको उससे क्या रिजल्ट मिला, एक महीने में उसका क्या रिजल्ट रहा, एक साल में उसका क्या रिजल्ट रहा, जिसके बाद आप समय अनुसार उसमें निरंतर परिवर्तन कर सकते हैं। मतलब आपको चेक करना है कि वो सब कुछ करने के बाद क्या रिजल्ट आपके हाथ में आया, कितना टाइम आपने सेव किया, और अगर टाइम सेव किया है तो वो समय आपने कैसे यूज़ किया, यूटिलाइज किया, कितना फाइनेंशियल मतलब कितनी मनी आपने अपने फाइनेंशियल बैकग्राउंड में एड ऑन की, वो भी आपको आइडेंटिफाई करना है। उसके अलावा कितना वैल्यू एडिशन आपने अपनी लाइफ में किया और कितना यूटिलाइजेशन आपने अपने रिसोर्सेज का किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि समय management, time management करने के बाद भी अगर आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो ज़रूरत है उस time management को चेक करने की कि हमारा रिजल्ट क्यों नहीं मिल रहा है और किन किन चीज़ों में परिवर्तन करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, दुनिया में जितने बेहतरीन और सफल लोग हुए हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा काम जो किया है वो अपने time management पे किया है। यदि आप time management को बेहतर बनाएंगे तो आपकी प्रोडक्टिविटी इंप्रूव होगी, आपकी पर्सनल लाइफ, आपकी सोशल लाइफ, आपकी फैमिली लाइफ, आपकी फाइनेंशियल लाइफ इंप्रूव होगी। इसीलिए समय रहते तय कर लो कि समय का आपको क्या करना है, वरना एक दिन समय तय करेगा कि आपका क्या करना है। आपके पास नंबर ऑफ आवर्स हैं वो लिमिटेड हैं, ज़रूरत है उनको हंड्रेड परसेंट यूटिलाइज करने की। यदि आपके मन में time management से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। जितनी जल्दी आपको वीडियो मिलेगी उतनी जल्दी आपके पास इंफॉर्मेशन पहुंचेगी और जितनी जल्दी आप इंफॉर्मेशन को समझ के अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट करेंगे उतना समय भी आप बचा पाएंगे। इसीलिए ज़रूरत है सही समय से अपने आप को एक्टिव करने की। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।